आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या किडनी के मरीज लहसुन का सेवन कर सकते हैं या नहीं। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि लहसुन हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Stop Kidney Dialysis में, जहां पर हम आपके लिए किडनी से जुड़ी कई जरूरी जानकारियां लाते रहते हैं, जैसे कि हमारी आज की इस वीडियो का विषय जो कि लहसुन से संबंधित है। इसलिए सबसे पहले हम आपको लहसुन के फायदों के बारे में बताएंगे और फिर वीडियो में आगे बढ़ते हुए ये भी साझा करेंगे कि किडनी के मरीजों के लिए लहसुन का सेवन करना कितना लाभदायक है। तो चलिए शुरू करते हैं लहसुन के गुणों से। लहसुन, जिसे आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर माना जाता है, क्योंकि इसमें मौजूद मैग्नीज, विटामिन सी और विटामिन बी सिक्स की प्रचुर मात्रा होती है तथा साथ ही इसमें सल्फर यौगिक और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण भी शामिल हैं। इसके अलावा लहसुन का सेवन करना हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद है, क्योंकि ये हमारे शरीर में मौजूद पीएच वैल्यू को संतुलित बनाए रखने से लेकर अन्य तरह के अंदरूनी कार्य जैसे कि ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना, शरीर के तापमान को संतुलित रखना, सोडियम एवं पोटेशियम के स्तर को नियमित बनाए रखना। इसके अलावा समय-समय पर रेड ब्लड सेल्स को बनाना जैसे जटिल कार्यों को लगातार करना, ताकि हमारा शरीर सुचारू रूप से अपना कार्य कर सके। वहीं दूसरी तरफ वो लोग जिन्हें अपने भोजन में ज़्यादा मसाले और तेज़ नमक वाला खाना पसंद है, वो लहसुन में विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों को मिलाकर उसकी चटनी तैयार कर अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। इससे न केवल उनके खाने का स्वाद बेहतर होगा, बल्कि लहसुन में पाए जाने वाले पोषक तत्व हमारे शरीर को ऊर्जा और नमक में मौजूद सोडियम की अत्यधिक मात्रा से भी हमें बचाएगा, जिससे कि हमारा शरीर हल्का और ताजगी भरा महसूस करेगा। तो ये थे लहसुन के कुछ फायदे जो कि आपके शरीर के लिए बेहद ही ज़रूरी हैं। और अब हम आपको बताएंगे कि क्या किडनी के मरीज लहसुन का सेवन कर सकते हैं या नहीं। तो हम आपको बता दें, निश्चित रूप से किडनी के मरीज अपनी डाइट में लहसुन का सेवन टेंशन फ्री होकर कर सकते हैं। साथ ही ये उनकी किडनी के अलावा संपूर्ण शरीर के लिए भी बेहद फायदेमंद है। किडनी हमारी बॉडी से टॉक्सिन पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। ये पदार्थ आमतौर पर हमारे शरीर में अनहेल्दी खाने के चलते सीधा हमारी किडनी पर असर करता है और जिसकी वजह से हमारी किडनी को डैमेज भी कर सकता है। ऐसे में किडनी को डैमेज होने से बचाने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी डाइट में लहसुन को शामिल करें और अपनी किडनी को हेल्दी बनाएं और सुचारू रूप से पानी पीते रहें। लेकिन ध्यान रहे कि पानी उतना ही पिएं जितनी कि आपको प्यास हो, क्योंकि किसी भी तरह से किडनी के खराब हो जाने पर रोगी की इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, जिसके चलते उन्हें कई तरह की समस्याओं से जूझना पड़ सकता है।
ऐसे में लहसुन का सेवन करना काफ़ी ज़्यादा लाभकारी साबित होता है। अगर आप खून को पतला करने वाली कुछ दवाइयों का सेवन कर रहे हैं तो आपको लहसुन का सेवन एक सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप अपनी किडनी की किसी भी तरह की समस्या से परेशान हैं तो आप आज ही हमारे कर्मा आयुर्वेदिक सेंटर से संपर्क करें और अपना एक उचित इलाज प्राप्त करें, क्योंकि ये इलाज पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, जिसको लेने से आपके शरीर पर किसी भी तरह का कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ता। आपको ये जानकारी से भरपूर वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल Stop Kidney Dialysis को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि उन्हें भी लहसुन के गुणों की जानकारी मिल पाए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।